अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, आज की वीडियो में हम ये neck design बनाएंगे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मेरे पास ये एक पेस्टिंग पेपर है। इसकी लंबाई लगभग तेरह इंच के करीब है और चौड़ाई लगभग साढ़े सात इंच के करीब है। अब मुझे इसको नेक बनाना है तो नेक के लिए पहले मैं इसको फोल्ड कर दूंगी और इसको लगभग पौने चार इंच के करीब इसको इस तरह से मैं मार्क कर लूँगी और छः इंच के करीब ये मैं इसकी डेप्थ में इसको मार्क कर लूँगी। इस तरह से हम एक इस तरह स्क्वायर बना लेंगे, बॉक्स बना लेंगे। और अब हम यहाँ पर लगभग डेढ़ इंच के करीब इस तरह से मार्क करेंगे और एक लाइन ड्रॉ करेंगे। लाइन जब तक आपको लगे कि भाई हमने सही कर ली है, इस तरह से हम इसकी लाइन को सेट कर सकते हैं। ये मैंने इसकी गले की लंबाई और चौड़ाई ले ली है। अब मैंने एक पेपर ले लिया है, ये लगभग तीन इंच लंबा और दो इंच के करीब चौड़ा है, लेकिन मुझे इसमें जो cutwork बनाना है वो लगभग पौने दो इंच के करीब बनाना है, इसलिए मैं इसको फोल्ड करके देख लेती हूँ। ये एक इंच से एक पॉइंट कम है। इस तरह से मैंने यहाँ पर मार्क किया है और एक इंच के करीब मैंने इसकी ऊंचाई पर मार्क किया है। और अब मैं इसको इस तरह से मार्क करने के बाद इस तरह बना लूँगी। ये देखिए, इसकी शेप हम सही कर लेते हैं। इसकी शेप सही करने के बाद अब हम इसको लगभग ये हमारा पौने दो इंच के करीब तैयार हो गया है। अब इसको रख करके हम इस तरह से निशान बना लेंगे। तो ये जो हमारे हाफ सर्कल बनेंगे ये बिल्कुल इक्वल बनेंगे। ये देखिए, ये बड़ी आसानी से इस तरह से हमने मार्क कर लिया है। और ये मार्क करने के बाद लगभग एक इंच के करीब हम इधर से ऐसे मार्क कर लेंगे और इस तरह से लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब हम इसको कट कर लेते हैं। ये देखिए, इस तरह से मैंने इसको कट कर लिया है। अब एक कपड़े पर पेस्ट करके एक्स्ट्रा कपड़ा जो मैंने इसका इस तरह से अंदर को फोल्ड कर देना है। इस तरह से करने के बाद हम इसका बीच में एक बिल्कुल कट लगा लेंगे ताकि हमें इसकी लंबाई चौड़ाई इक्वल आ जाए। इसको गले को मैंने बीच में से आधा इंच के करीब छोड़ करके तब मैंने इसमें cutwork बनाए थे। ये देखिए, इधर दिख भी रहा है ये। और अब मैं इसको पिन अप कर लूँगी ताकि हमारे ये जो cutwork हमें करने हैं ये हिले नहीं। और इसको बिल्कुल बहुत ही कहना चाहिए बहुत ज़्यादा ध्यान से हमें इसमें सिलाई लगानी है। हमारा जो सिलाई है इधर उधर नहीं जानी चाहिए और इसके ऊपर भी नहीं आनी चाहिए।
इस तरह से इसको सिलाई लगाने के बाद हम इसके पिन निकाल देते हैं और इसको इस तरह थोड़ा-थोड़ा मार्जिन छोड़ करके ऐसे कट लगा लेंगे, ऐसे काट देते हैं। ये काटने के बाद इस तरह हम इसमें कट लगाएंगे ताकि ये हमारा आसानी से बाहर की तरफ को फोल्ड हो जाए। और अब हम इसको इस तरह से करने के बाद प्रेस से जमा लेंगे। ये देखिए मैंने इस पर प्रेस कर ली है, उससे इसमें फिनिशिंग भी आ गई है और ये हमारा जम के आ गया है। और फिर मैंने इसमें एक बीच में क्रीज बना ली है क्योंकि मुझे इसमें बीच में कट लगाना है, लेकिन मैं कट नहीं लगाऊंगी, अभी थोड़ा रुक करके लगाऊंगी। पहले मैं इस तरह से एक पेस्टिंग पेपर ले लूँगी। ये लगभग 12 इंच के करीब है और मुझे इसमें कट अंदर की तरफ जो लगाना है वो 11 इंच तक लगाना है। ये मैंने फोल्ड कर लिया है। ये मुझे थोड़ा सा चौड़ा लग रहा था इसलिए मैं इसकी साइड में से थोड़ी सी कटिंग कर लूँगी। इसका एक्स्ट्रा जितना मुझे चाहिए था उतना ही मैंने ले लिया है और कट कर दिया है। और इसके बाद मैंने जो इसे बीच में से फोल्ड किया था वहाँ से मैंने इसमें एक कट लगा लिया है। और मैं कमीज़ की उल्टी साइड में जहाँ पर मैंने गला फोल्ड किया है उसकी बराबर में इसको इस तरह से प्रेस से चिपका लूँगी। ये देखिए इस तरह से मैंने इसको चिपका लिया है। ये इसकी कपड़े की उल्टी साइड है, जिधर मैंने कपड़ा ये cutwork बना करके पलटे हैं वहाँ पर मैंने ये चिपकाया है। और अब मैंने ये दो स्ट्रिप ले ली हैं, ये लगभग 14 इंच के करीब हैं। ये देखिए, और ये 2 इंच के करीब चौड़ी हैं। इस तरह से मैंने ये दो स्ट्रिप ले ली हैं। अब मैं इसमें से जो मैंने कट किया था उस कट पर इसकी कमीज़ को भी आ, कट कर दूंगी, क्योंकि जो मैंने फ्यूज़ पेपर कट करके चिपकाया था उसी पर मैंने इसमें कमीज़ पर कट लगाया है। इससे ये हमारा बिल्कुल आराम से भी हो गया है और बिल्कुल आ, सीधा कट लगा है इसमें। और जो मैंने ये दो स्ट्रिप ली हैं इसको यहाँ पर रख करके इस तरह से लगा लेंगे। ये मैंने अब एक साइड लगा ली है, अब इसी तरह मैं दूसरी साइड भी लगा लूँगी। अब ये दूसरी स्ट्रिप मैं इसकी दूसरी साइड में लगा रही हूँ।
इसी तरह से इसको भी कोने से फोल्ड करके इस तरह से लगा देंगे। और अब हम इसको इस तरह से अंदर फोल्ड करेंगे। मैं इसको प्रेस से करके अभी आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, मैंने इसमें इस तरह से प्रेस लगा ली है और एक कपड़ा इस तरह से फोल्ड किया है। जो मैंने इसमें ये पेस्टिंग पेपर चिपकाया था वो इसके ऊपर आराम से आ जाएगा। ये देखिए इस तरह से। अब हम यहाँ पर इसके किनारे पर सिलाई लगा लेंगे और जो हमने ये पट्टी लगाई है इसके हम बिल्कुल साइड में सिलाई लगाएंगे, उसके ऊपर चढ़ा करके सिलाई नहीं लगाएंगे, वो अच्छी नहीं लगेगी। इसको हम इस कपड़े पर सिलाई लगाएंगे और नीचे से भी देखते रहेंगे कि ये जो हमने प्रेस से जमाया था वो सही है। उसको एक बार देख करके फिर हम इस तरह फोल्ड करके इसमें सिलाई लगा देंगे। जो हमने ये बारीक बारीक कट लगाए थे ये हम हाथ से कर लेंगे या कोई कैंची की या बारीक चीज़ की मदद से इसको अंदर करके हम इस तरह यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। अब मैंने ये ऊपर से गला नापा है कि ये मुझे जितना रखना है 7 इंच के करीब मुझे ये गहरा रखना है, वहाँ मैंने मार्क कर लिया है। और एक और स्ट्रिप लेके वो मैंने एक और स्ट्रिप लेके मैंने सिल ली है और वो इसके नीचे रख करके जहाँ से मैंने नाप लिया था वहाँ पर मैंने इसको लगा दी है स्ट्रिप को। ये देखिए यहाँ तक मैं बटन लगाऊंगी इसमें 4। और ये देखिए पीछे की तरफ भी कितनी फिनिशिंग आई है इसमें। अब मैं इसको सामने से बटन लगा करके भी दिखाती हूँ। उम्मीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी और अगर मेरी आपको वीडियो पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। फिर कभी हाजिर होती हूँ नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।